हाई फ्रेंड गूरीटनिंग वल्कम बैक टो मैं यूट्यूब चैनल सबसे पहले तो आप लोग को मैं बहुत बहुत धन्यबाद देना चाहता हूं मेरा चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करने के लिए और लाइक करने के लिए और चैनल पर कमेंट्स करने के लिए इससे मुटिवेशन मिलता है आप सामने एक नए-निया हेल्थ इल्थ टॉपिक को प्रेजेंट करने के लिए तो आज हम बात करते हैं क्लिस्ति टो तुम Allah के बारे में क्यों ज़्चाण का चांपारी होता है और कोलिस्टेटो मा को समझ झने से पहले हमारा कान का थोड़ा सा आ का होता है उसको अमलोग बोलता है external auditory canal यानिक आउटर यह उसके बाद बीच बाला जो पाट होता है उसको मेडल एर बोलते हैं और उसके बाद फिर inner शुरू होता है तो external auditory canal और middle ear की बीच में एक परदा होता है उसको अमलोग बोलता है आर्चर यानिकी medical उसको अमलोग बोलता है tympanic membrane तो फिर tympanic membrane के past connections होता है जो चोटा चोटा बोन्स होता है उसको में बोलता है की इनकास और मेलिय स्कून anten rap future और मेलियर्शा वकाश्यक एक नाला जैसा वो Youtube channel होता है उसको में reason होते हैं semi circular channel तो वो उससे जुड़ा रहता है फिर semi circular channel होता है वह जो आपका inner ear हो गया वह cochlea एक tissue होता है receptor जैसा होता है उसके साथ वो जूड़ जाता है फिर cochlea से फिर हमारा direct print से connection होता है तो जैसे ही धोनी तर्ण यानि कि sound wave कोई केनल से कनल की होते हुए ऐरड्रम में हिलने लगता है तो जैसे यह डू पर मेलियस जो बोन होता है वो भी हिलने लगता है जैसे वह हिलेगा फिर वह जो सेमी सर्कुलर कैनाल है वहां पर छोटा सा छोटा सा फ्लूइट यानि कि लिकुड प्रतार्त रहता है वह वह भाइब्रेट करने लगता है तो सेमी सर्कुलर कैनाल जब जो सरी जो इनकस और मेलिय जब हीलता है तो वहां से जो तारंग होता है वह होता है वह सेमी सर्कुलर कैनाल के तू हमारा कोक्लिय में जाएगा जहां पर रेसेप्टर होते हैं तो इसी तरह से धोनी तारंग जो होता है एरड्रम से टकरा के इंकस और मेलेस के मेलेस से होते हुए इसके बाद दों सिग्नल ब्रेंड में चला जाता है तो इस तरह से हमको धोनी तरंग या होता है किbet्तरु हुए तो यह तो रहा किस तरह से हमारा जो कांन क्गान है फिरूडन का प्रतिक्रिया किस तरह से काम करता है क्लिस्टवोमा क्या होता है कि देखिए जब जब हमारा जो इस्कीन होता है इसमें जो सैल संपोसिकाएं खेड़ी में चनौ वह बुर्फ बוא जब डेट हो जाता है तो वो हमारा में अपनीकल जाता है और लेकी शिए आप केरेटेनाइसिंग स्कौमस एपिफिलियूम बोलते हैं लेकिन जब इयर ड्रम पर्दा होता है जब उसमें पॉकेट बन जाता है तो जुट टीशू होता है जो मरा हुआ कोषीकाई पॉकेट में जमा रहता है फिर दीरे दीरे करके वो बड़ा बड़ा होने लगता है उसके बाद अगल बगल में जितना पी जो नॉर्मल स्टक्चर होता है मिडल एर में हमारा जैसे मैंने आपको बोल दिया सेमी सर्कुलार के अनल हो गया फिर बाकी आसपास का जो बोनी एर सैक हो गया उसको हम लोग सा तो ये होता है स्कॉलिस्ट्टरॉमा यह सोयगा मीडल में जितना कॉसिंघ्र का यह होता है उससे ब्दल जाता है तो जब यह बढ़ना सुरू हो जाता है तो जैसे मैंने आपको बोला कि यह जितना भी मीडेलियर का जो इतना भी बोन्स होता है उसको खराब कर देगा फिर उसके बाद जो हमारा यह जहां से हमारा जो माथा सुरू हो जाता है स्कल्स का बोन होता है वोखा उसको भी खराब कर देता है तो वहां पर क्रोनिक इंफ्लामिशन हो जाता है यानि कि सुजन टाइप का होता है तो उसके बाद फिर एक टिश्यू जैसा बनता है उसको अम लोग ग्रेनिलीशन टिश्यू होता है तो अब देखते हैं कोलेस्टोटोमा होता है एक होता है और दूसरा होता है एक कोलेस्टोटोमा और दूसरा होता है एक कोलेस्टोटोमा बाई बर्थ होता है उसके बाद एक कोलेस्टोटोमा जैसे आपका कोई भी अगर कान में कोई भी इंफेक्शन हो या फिर आपका जो एर ड्रम है हमारा ज वो सब आपका कोलेस्टोटर्म होने का चांसेज रहता है, तो उसमें क्या-क्या स्यंटम्स होता है, यानि कि लक्चन क्या होता है, सबसे पहले सबसे कॉमन लक्चन होता है, कि आपका, हम लोग इसको बोलते है, स्कैंटी, पर्सिस्टेंट, फाउल स्मेलिंग, टिंच विद एर डिसचाज यानि की कान से थोड़ा थोड़ा पानी वेता है वो आपका चिप चिपा जैसा होता है और कं मात्र में लेकिन भेते रहता है और कभी जिए भी उसमें थल्का धुन का थप्पा भी आपको दिखाई जाता है जो करें जो किसी किसी को चक्र भी आ सकते हैं, तो रहा आपका लग्जन होता है, जो हमारा जो मिडिल वहां पे एक नर्व जाता है उसको हम लोग फेशियल नर्व बोलते हैं जो की हमारा प्रोमिनेट्टी हमारा चेहरे में सप्लाइ करता है मसल्स का मुपमेंट को ताप मांड टेंपरेचर पेन यह सब सीगनल को करता है तो फिर वह जब वह नर्व पैरलैसिस हो जाता है तो उस उसके उपर परत होता है उसको बेस अपता स्कल बोलते है उसके फिर उपर से ब्रेन स्टार्ट हो जाता है तो वहां पर बेस अपता स्कॉल को वहां पर जो बोन होता है उसको खराब करके ब्रेन में जा सकता है तो एप्सेस हो सकता है तो फिर यह तो रहा कॉंप्लिकेशन अब देखे इसमें treatment क्या होता है treatment तो अब जैसे आप doctor के पास जाएंगे तो doctor आपको सबसे पहले तो आपको autoscope करके देखेंगे autoscope हमारा एक यंत्र होता है जिसे हम लोग कान के अंदर क्या हो रहा है eardrum बगारा देख सकते हैं या फिर कोई-कोई endoscopy भी करके देख सकते हैं कि आपका exact पता चलेगा क्या आपका cholestytoma है या कोई और बीमारी है या किस पेज़े से आपका eardrum में मतलब कहां से पानी निकाल रहा है और दूसरी बाद फिर आपको high resolution CT scan जो यह बोलते हैं हम लोग इसको temporal bone बोलते हैं और पीछे का जो होता है तो उसमें हम लोग उसको अच्छी तरह से हम लोगों दिखाई देगा उसको हम लोग बोलते हैं हाई रेजलेशन CT scan of temporal and mastoid bone फिर आपको प्योर टॉन auditory करने के लिए बोला जाता है उससे हम लोग को यह पता चलता है कि आपका कितना hearing loss हुआ है उसमें hearing loss भी different type का होता है conductive hearing loss दूसरा होता है sensory neural hearing loss उसके दोनों अगर है तो उसको हम लोग mix hearing loss बोलते हैं तो वह आपको का जो treatment होता है हमेशा surgery होता है surgery से इसको cure करना होता है कि आप ऐसे छोड़ देंगे इसको तो in future भविशे में जाके बहुत खतरना complications भी हो सकता है तो इसमें हम लोग इसमें doctor क्या करते हैं कि यहां के पीछे से बहुत सारा technique होता है च्राइस में surgery करने का तो इसमें यहां पीछे से यहां से आप लोग का यहां पे जैसे मैं आपको थोड़ी था में आप वीडियो में देख लिजेगा तो यहां से अम लोग को एक इन्सीजन ले घृएं करता है तो को यहां से भी operation करते है कि आपका कैसा किस और फिर सर्जुरिप के उपर अपका क्वन करेगा तो उसमें क्या करते है वह आपको जुतना टॉलिस्ट्टेट हो माय को सब निकाल निकाल देंगे, पूरा निकालने के बाद फिर को सकते हैं आपका meadowahan clock aienia का मीडिल दें Sage खराब तो दॉक्टर का सबसे अपरेशन में सबसे दो मुख्य एम होता है एक तो कि जो बीमारी उसको पूरा तिरा से निकालना और उसके बीर कशी हैं जितना हो सक princip क्या सब्सक्राइब कि यह अपरेशन के बाद आपका कोलेस्टर्मा का बारे में जो अमने बताया तो उसमें भी प्रोसेजरी का नाम होता है यह सब coke करते हैं और ये हम लोग करते हैं हम लोग का अच्छा सा इंस्टूमेंट लेके हम लोग को किसी किसी इंस्टूटूट में हम लोग आप cosmetics कहा कहां जो जा रहा है उसकोinaudible करके भी करते हैं ताकि और on operation के बाद आपका वह नउव लेकिन उसमें आपको डारने के बिलकुल जरूरत नहीं है क्योंकि Complication operation के बाद बहुत काम रहता है chances of complication तो आप operation होने के बाद आपको डक्टर क्या सला देते हैं तो आपका दो हफ्ता के अंदर आपको टाका है जो stitch किया हुआ है वो निकालने के लिए बू draw तो यह थांते कर ना है आप को इक तंब भरिभरजनी कां में करना है फिर इस्पोर्ट्स वगर है उना है उसके बाद आप खोगे तो 4 हपता तक आप में फ्लाई मत की जिएग तो आपको कान जो हता हमेशा सुखा रखना है आपका कान को हमेशा ड्राइ रखना है दो मेने तक तो यह तो रहा आपका कॉलेस्टेटोमा के बारे में मैं आशा करता हूं आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो को सेर कीजिए लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करते हैं फिर हम एक नय वीडियो का की जैद्यों सेर काई झाला है झालसाएब कारते हैं